अब रॉ में सेथ रॉलिंस ने वो जो कपड़े पहने हुए थे उसका बहुत ज़्यादा मजाक उड़ा और ट्रिश स्ट्रेटस ने किसी टाइम में डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर ये चीज़ पहनी हुई है और ट्रिश स्ट्रेटस नहीं पहनेंगे तो कौन पहनेगा। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी डाल दी सेथ रॉलिंस की और साइड में खुद हैं और पूछ रही है फैन से हु वोर it better. और लिटरली इसके लिए एक वोट भी है जहां पे जाके आप वोट कर सकते हो कि बेटर किसने पहना है, सेथ रॉलिंस ने या फिर ट्रिश स्ट्रेटस ने। मतलब अब लिटरली हम कह सकते हैं कि हम 2022 में जी रहे हैं जब सेथ रॉलिंस या मेल बंदा ऐसे कपड़े पहन रहा है, बट सेथ रॉलिंस कर ही सकते हैं ऐसा। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Start करते हैं सबसे पहले हम लोग वॉइस ऑफ रेसलिंग के इस एपिसोड की मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप के साथ में। थोड़ी सी डिले थी इस हफ्ते। लास्ट वीक की जो व्यूअरशिप थी वो थी 1.640 मिलियन व्यूअर्स, लेकिन इस हफ्ते की व्यूअरशिप बढ़ गई है, व्यूअरशिप 1.688 मिलियन व्यूअर्स है। लेकिन कहीं से भी ये जो व्यूअरशिप है वो ऐसी नहीं जैसे आप कह सकते हो कि हाँ मंडे नाइट रॉ के लिए हुई अच्छी बात है, पता नहीं ये तो व्यूअरशिप एक ट्रिपल एच के टाइम में जब वो आए थे तब तभी बढ़ी थी, तब तो I think 2.3 million 2.2 ऐसे भी जा रही थी, एक दो हफ्ते ऐसे रही थी, लेकिन उसके बाद अब ऐसा लग रहा है मामला जो है बैक टू द नॉर्मल हो गया है। आ, पता नहीं यूएसए नेटवर्क खुश कैसे है इतने बड़े पैसे देने के बाद भी डब्ल्यू डब्ल्यू से कि 1.5 मिलियन के आसपास वो घूम रहे हैं और स्टिल उनके जो कॉन्ट्रैक्ट है वो रिन्यू कर रहे हैं और पहले टाइम से ज़्यादा ही पैसे मिलते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू को हमेशा। तो मुझे भी अपनी लाइफ में कैसा बनना चाहिए जो मुझे यूएसए नेटवर्क जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू को ट्रीट करता है वैसे ट्रीट कर सके। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम चलते हैं और मैंने आपको अभी रिसेंटली चैनल के ऊपर बताया था कि जर्व न्यूज़ की तरफ से हमको ये चीज़ पता लग रही है कि जो रोमन रेंस हैं वो डबल ड्यूटी करने वाले हैं रेसलमेनिया के अंदर, यानी कि नाइट वन के अंदर भी रेसल करेंगे, नाइट टू के अंदर भी रेसल करेंगे। और उन्होंने साथ में ये भी कहा कि ऐसा भी पूरा पूरा चांस है कि नाइट वन में भी एक चैंपियनशिप रोमन रेंस ड्रॉप कर दे और नाइट टू के अंदर भी ड्रॉप कर दें। फिर मैंने आपको इसके पीछे का रीजन बताया कि आखिर क्यों ये पॉसिबल हो भी सकता है, क्योंकि रोमन रेंस रॉयल रंबल जो बंदा जीतेगा वो फिर रोमन रेंस को चैलेंज करेगा और उधर से रॉक भी अगर आ रहे हैं तो रोमन रेंस के दो मैचेस बन जाएंगे। लेकिन according to Steve Carrier of Ring Side News, उनके अकॉर्डिंग ये न्यूज़ एकदम बुलशिट है, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला कि रोमन रेंस जो है नाइट वन और नाइट टू के ऊपर अपने टाइटल्स को ड्रॉप करेंगे। एंड जितना उनकी बात है मुझे लग रहा है कि वो इस रिपोर्ट को भी कंफर्म नहीं कर रहे हैं कि रोमन रेंस डबल ड्यूटी करेंगे एट रेसलमेनिया। अब ये कंफ्लिक्टिंग चीज़ें हो गई हैं सामने। आजकल पता नहीं डर्ट शीट्स के अंदर ऐसा ज़्यादा ही हो रहा है कि जो रिपोर्ट करते हैं चीज़ें वो आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट में बातें बोल रहे हैं, बट हैं वही है कि एंड में एक दो हफ्ते या महीने के बाद हमको चीज़ें क्लियर हो जाती है। तो फिलहाल ये अलग अलग तरीके से अपडेट है। मैं किसके ऊपर ज़्यादा बिलीव करता हूँ? वेल, क्योंकि ये काफ़ी बोल्ड बात है कहना कि रोमन रेंस डबल ड्यूटी करेंगे, तो ऐसे में रिंग रिंग साइड न्यूज शायद हो सकता है इसमें सही हो। बाकी मेरे को अभी कुछ नहीं इस पर आइडिया है, जो बातें मुझे पता चलती है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बाकी आपको क्या लग रहा है, क्या रोमन रेंस को करनी चाहिए डबल ड्यूटी, दो मैचेस और टाइटल ड्रॉप करने वाला सीन, आपके इन सब के ऊपर क्या थॉट्स हैं मुझे आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। नेक्स्ट गाइस हम अपने शो की बात करते हो, कितना मजा आ रहा है ऐसे कहने में अपने शो के बारे में। मैं इंडिया में जो डब्ल्यू डब्ल्यू का इवेंट होने जा रहा है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो रिंग साइड न्यूज ने इसके बारे में ये रिपोर्ट दी है कि उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू के जो सोर्सेज हैं उनसे ये बात वेरीफाई करने की कोशिश करी कि क्या ऐसा कोई इवेंट हो रहा है इंडिया के अंदर, तो उनको कोई वेरिफिकेशन तो नहीं मिला। लेकिन अब इससे ये नहीं कह सकते आपकी रिंग साइड न्यूज एकदम गलत हो गया, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि राइटिंग स्टाफ के अंदर ऐसी बातें नहीं हो रही हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के इंडिया के इवेंट के बारे में। अब देखो इसको मैंने थोड़ा सा सोचा तो मैंने ये आइडिया लगाया कि शायद ऐसा हो सकता है कि ये जो लाइव ये जो WWE का शो है वो सिर्फ एक Live Event ही है, मतलब कोई ये मेजर स्केल पर नहीं है। मेजर स्केल पर ये है भी। अब कैसे? क्योंकि WWE India में अपने इवेंट वगैरह इतने करवा नहीं रही है, तो ऐसा हो सकता है कि क्योंकि इंडिया में बहुत रेयर WWE जाती है तो इस नजरिए से ये ग्रैंड स्केल पर इवेंट WWE करेगी। बाकी स्टोरी लाइन के हिसाब से ऐसा कुछ नहीं होगा कि इसका कोई रिलेशन है मेन रोस्टर पर होने वाली चीजों से। अब क्योंकि Live Event को यूजुअली ऐसे देखा जाता है कि मेन रोस्टर पर क्या हो रहा है, कोई स्टोरी लाइन की प्रोग्रेशन वहां से नहीं होती। हाँ, स्टोरी लाइन में जो चीज चल रही होती है उसी से सिमिलर मैचेस होते हैं Live Event के अंदर। तो इसलिए I think ring side news ने जब ये बात बोली है कि राइटिंग स्टाफ के अंदर ऐसी कोई बात नहीं हो रही है, तो मेरे ख्याल से तो मेरे ख्याल से ये स्टोरी लाइन से रिलेटेड कुछ भी नहीं है, एक वन ऑफ टाइप का WWE का इवेंट हो जाएगा। बट मेजर ये होगा, इसके चांसेस हैं, क्योंकि इंडिया में WWE अपनी जो जो अपने शो रेयर क्या भाई, ये तो ईद का चांद से भी बड़ी बात हो गई कि पांच साल में जब एक शो कराए तो उसको तुम रेयर ही क्या बोलोगे, उसको बोलोगे कि हाँ करवाते तो नहीं है लेकिन भूले भटके आ गए। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा बात है जो कि अभी मैं आपको इंडिया में होने वाले शो के बारे में बता सकता हूँ। अभी तो बहुत सारी बात मैं आपको बताऊंगा, तो उसके लिए चैनल से एकदम चिपके रहो। नेक्स्ट गाइस, ऊसोस की हम लोग बात करते हैं, और अभी ऊसोस ने लॉन्गेस्ट रेनिंग WWE की हिस्ट्री को टैग टीम चैंपियंस बने थे न्यू डे के रिकॉर्ड को पीछे करके। अब वो अपनी लिस्ट में एक और नया रिकॉर्ड ऐड कर चुके हैं और 500 से भी ज्यादा दिन हो चुके हैं उनको WWE के अंदर टैग टीम चैंपियन रहते हुए, और इस तरीके से वो बन गए WWE के लॉन्गेस्ट रेनिंग तो बनी गए, वो 500 वाला जो milestone है उसको भी उन्होंने पूरा कर लिया है। ये वैसे बल्ले बल्ले हो गई ना ऊसोस की। एक बात मुझे आप बताओ कमेंट में कि क्या आपको ऐसा लगता है कि अगर रोमन रेंस का इतना लंबा रेन ना चल रहा होता तो ऊसोस को भी ऐसा रेन मिलता? क्या है सिर्फ रोमन रेंस की वजह से है या फिर ऊसोस वैसे भी इतना जो लॉन्ग रेन है उसको लेकर चलने वाले थे? थोड़ा मैंने स्टूपिड या सिली क्वेश्चन तो नहीं पूछ लिया, बट हो सकता है आपके डिफरेंट ओपिनियंस मुझे बताना कि क्या रोमन रेंस का रेन ना होता तो भी ऊसोस का रेन ऐसा चल रहा होता WWE कंपनी के अंदर या फिर नहीं। नेक्स्ट गाइज, रोमन रेंस की उसी रप्चर्ड आपको पता है ये जो ईयर ड्रम है वो काफी सारी चीज चल रही है। कल मैंने इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो डाली है शाम को, अब चैनल पर दो वीडियो आ रही है भाई, तो जाके देख लेना। शाम को मैंने डाली थी, ऊपर आई बटन हो गया फिर डिस्क्रिप्शन में कि क्या रोमन रेंस के अंदर ईगो आ गया है, straight to the point series की न्यू वीडियो, तो जाके देख लेना उसको। ये वीडियो तो आप सुबह देख लो। खैर अभी तो रोमन रेंस का ये एक पिक्चर आ रही है, आप देखो अपनी स्क्रीन के ऊपर, जब वो एक्सचेंजेस हुए थे केविन ओवंस और रोमन रेंस के बीच में, तो उस टाइम पर कैसे रोमन रेंस के लगी थी, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो गाल के ऊपर उनका लाल लाल सभी मार्क पड़ गया है। तो एग्जैक्टली स्पॉट तो मैंने आपको दिखा दिया था, और उसके बाद रोमन रेंस का जो फेस है वो भी कुछ ऐसा हो गया था, मतलब आप कह सकते हो कि इतनी जोर का खिंचा के, मतलब थप्पड़ है घुसा तुम कितनी, मतलब थप्पड़ तुम लिटरली कितनी तेज मार दोगे कि ऐसा ऐसा लाल काला निशान पड़ जाए, तो इतनी जोर का रोमन रेंस को पड़ा है। बट खैर रेसलिंग बिजनेस के अंदर, इस इंडस्ट्री के अंदर ऐसी चीज़ें होती रहती है, इसके बारे में ज़्यादा ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी ज़्यादा कुछ करना है आपको, कुछ जानना है घुस के, तो अगेन मैंने बनाई है शाम को वीडियो, उसको जाके आप लोग देख लेना। भाई यार ये रिक फ्लेयर क्या बातें करते हैं, मतलब दुनिया इस तरफ चल रही होगी तो रिक फ्लेयर इस तरफ भी नहीं जाएंगे, उल्टा ही जाएंगे, बिल्कुल ऑपोजिट। रिक फ्लेयर ने क्या कहा पता नहीं क्या कहा उन्होंने, वो कहते हैं कि वो इंजॉय नहीं कर रहे सैमी सैमी ज़ेन को ब्लड लाइन के अंदर। अब ऐसा उन्होंने क्यों कहा? वो कहते हैं कि देखो ब्लड लाइन थोड़ी सी सीरियस किस्म की टीम है, ब्लड लाइन और ऊसो जो है थोड़े सीरियस टाइप के हैं, इसको जो है हमको सीरियस वे में लेना चाहिए क्योंकि लेजिट फैक्शन है, तो इसलिए ये जो सैमी ज़ेन का कॉमिकल वाला गिमिक है वो इसके अंदर फिट नहीं बैठ रहा है। वो ये भी कहते हैं कि शायद मैं ओल्ड स्कूल की WWE के हिसाब से सोच रहा हूँ, लेकिन मेरे एंगल से ऐसा नहीं होना चाहिए। रोमन इतना ज़्यादा ओवर है कि वो जो सैमी ज़ेन है वो उसके अंदर वो कॉमिकल वाला चीज़ लेके फिट नहीं रह, रह रहा, वो उन्होंने किड भी कॉल कर दिया यहाँ पर सैमी ज़ेन को। अब ये पता नहीं कैसी कैसी बातें कर रहे हैं रिक फ्लेयर, मेरे तो समझ के बाहर है ये, ये मुझे स्टूपिड चीज़ लगी इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्या रिक फ्लेयर के इस वाले पर्सपेक्टिव से, इस वाले सोचने के एंगल से आप थोड़ा बहुत भी एग्री करते हो मुझे बताना। मैं तो बिल्कुल ज़रा भी नहीं करता, क्योंकि ब्लड लाइन और ऊसोज और ये तो आपस में सीरियस चल ही रहे थे, तो वो तो वैसे भी सीरियस चलते, तो यूनिक क्या होता। ये तो फिर वही हो गया कि तुमने एक फॉर्मेट सेट कर दिया फैक्शन को चलाने का कि अगर हील है तो फिर सीरियस ही है, तुम किसी को पसंद नहीं कर सकते। लेकिन सैमी ज़ेन ने एक नया पूरा है ना हमको ब्लड लाइन को देखने का अलग ही नजरिया दिया है, तो मेरा तो ये सोचना है इसके ऊपर। बाकी आप क्या कहना चाहोगे रिक फ्लेयर के इन कॉमेंट्स के ऊपर। नेक्स्ट हम ऑस्टिन थियरी की बात करते हैं। तो यार ऑस्टिन थियरी ने बड़ी सीरियस बात बोली है और मैं इस पर काफ़ी ज़्यादा बिलीव भी करता हूँ। ऑस्टिन थियरी ने ये कहा, सबसे पहले वो अपने मनी इन द बैंक के कॉन्ट्रैक्ट हारने की गिमिक के उससे पहले जो था उसकी बात करते हैं, लेकिन अब उन्होंने कहा कि देखो रोमन रेंस है मुद्दा, रोमन रेंस को जो भी सुपरस्टार हराएगा वो सच में कुछ होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये तुमने लक से जीत लिया, क्योंकि अब रोमन रेंस इस लेवल पर पहुंच चुका है कि तुम वो फिनिश मैच में कर ही नहीं सकते कि हाँ वो बंदे ने बाय चांस हरा दिया। फिर ऑस्टिन थियरी यहाँ पर ये कहते हैं कि I think the chapter that Austin Theory is headed now is setting him up to build that build to being that qualifier to stand toe to toe with Roman Reigns. यानी ऑस्टिन थियरी ये कह रहे हैं कि मैं जो बिल्ड हो रहा हूँ ना, जो तुम मुझे देख रहे हो अब दीना, वो मैं रोमन रेंस के अगेंस्ट जाने के लिए सारे जो बिल्ड है उसको सेटअप किया जा रहा है। और अगर सच में ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू कर रही है, मतलब तो ऑस्टिन थियरी ऑब्वियसली अपने कैरेक्टर के अंदर रह के बोल रहे हैं, लेकिन इससे बढ़िया क्या ही होगा। और मतलब आ, मैं ये नहीं कह रहा कि हाँ ऑस्टिन थियरी को ही सब कुछ दे देना चाहिए, लेकिन जिस हिसाब से भी उनका कैरेक्टर चल रहा है आई थिंक ये चीज़ बढ़िया हो सकती है इसके ऊपर। बट अगेन हम हर एक सुपरस्टार को अलग अलग नजरिए से देखते हैं, कोई अलग तरीके से, कोई अलग तरीके से, बंदा खुद को बेस्ट देख रहा होता है, जो कि ऑस्टिन थियरी भी देख रहे हैं। बाकी क्या ऐसा होना चाहिए कि ऑस्टिन थियरी को सेटअप किया जाए और रोमन रेंस के सामने फिर वो उतरे और क्या पता फिर उनको अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए हरा भी दें। क्या ये चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू प्रोडक्ट के लिए अच्छी होगी? मुझे आप लोग बताना इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं the beast cowboy Brock Lesnar के बारे में। ब्रॉक Lesnar के रेसलमेनिया स्टेटस के बारे में काफी सारी बातें हमने अलग अलग टाइम पर सुनी है। कभी पता चलता है कि बॉबी लेस्ली से पॉसिबली लड़ सकते हैं, फिर हमने नाम सुना स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का। अगर डब्ल्यू डब्ल्यू एक मनी मैच, मेगा मैच ऐसे पेपर्स के ऊपर बड़ा दिखाने की कोशिश करे तो फिर ये हो सकता है। फिर उसके बाद हम लोगों ने गंथर के साथ जो मैच है उसके भी रूमर सुने, ये नहीं पता कि वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए होगा या फिर नहीं होगा, तो फिर भाई आप ये भी देख सकते हो कि क्या पता ब्रॉक Lesnar चैंपियनशिप को कैप्चर कर ले। लेकिन गाइज अभी तक ब्रॉक Lesnar ने खुद से डब्ल्यू डब्ल्यू के सामने किसी भी रेसलमेनिया मैच का आइडिया पिच नहीं किया है। यूजुअली आपको पता है ब्रॉक Lesnar चीज़ों को अपने हिसाब से करवाएं ऐसा ज़्यादा वो चाहते हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि मेरे को इस सुपरस्टार से मैच चाहिए, और इसीलिए जो अभी ब्रॉक Lesnar का अपोनेंट है वो कुछ भी फाइनलाइज नहीं हुआ और इसको लेकर कुछ भी ऑफिशियल नहीं है। सिर्फ अभी चीज़ें जो है पेपर के ऊपर ही चल रही हैं कि हाँ ऐसे हो सकता है वैसे हो सकता है, कंफर्मेशन यहाँ पर किसी भी चीज़ को लेकर नहीं है। एंड आई थिंक जैसे जैसे रेसलमेनिया का टाइम पास आएगा, रॉयल रंबल पास आएगी, तो फिर कुछ ब्रॉक Lesnar भी इसके बारे में सोचेंगे, बट फिलहाल के लिए कोई कंफर्म चीज़ नहीं है ब्रॉक Lesnar को लेकर एट रेसलमेनिया 39। आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की बात करते हैं और ये बड़ी इंटरेस्टिंग है और इस नजरिए से बहुत सारे फैंस ने सोचा नहीं है बिल्कुल भी कि ब्लड लाइन के अंदर ये हो सकता है। अब हम सारी बातें कर रहे हैं कि सैमी ज़ेन रोमन रेंस को बिट्रे करेंगे, रोमन रेंस सैमी ज़ेन को बिट्रे करेंगे, असली रंगे लोग दिखा देंगे। लेकिन solo sikoa क्या करने वाले हैं, क्या वो निकलने वाले हैं धोखेबाज रोमन रेंस के लिए? अब रिसेंटली सबसे पहले तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जब भी वी द वन का ब्लड लाइन का वो साइन कर रहे हैं तो solo sikoa हाथ बांध के खड़े रहते हैं। अब आप सोचोगे कि नहीं वो बंदा अपने कैरेक्टर में रहता, वो फिर ऐसे क्यों नहीं कर रहा? तो अगर आप पिछले कुछ एक दो हफ्ते तीन हफ्ते पहले जाओगे solo sikoa को देखोगे तो वो हर बार जब भी ब्लड लाइन अपना ऐसे फिंगर ऐसे रेस करती थी, ऊपर पॉइंट करती थी, तो हमेशा solo sikoa भी करते थे। लेकिन ना ये चीज़ उन्होंने वॉर गेम्स के अंदर करी और ना उसके बाद मंडे नाइट रॉ के ऊपर। इवन वॉर गेम्स के जो क्लोजिंग मोमेंट था, जब वो एक फोटो भी आप देख ही लो यहाँ पे, यहाँ पे जिस तरीके से रोमन रेंस solo sikoa को, सिकोवा को देख रहे हैं, जे उसो को देख रहे हैं, पॉसिबली ये एक हिंट हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कि solo sikoa जो है एक आ, किसी चीज़ की शुरुआत कर रहे हैं जो कि रोमन रेंस के अगेंस्ट में है। और बहुत सारी जो थ्योरीज है उनका बिलीफ ये है कि शायद solo sikoa को सोलो solo sikoa को भेजा गया है रॉक की तरफ से, और क्योंकि रॉक और रोमन रेंस का मैच डब्ल्यू डब्ल्यू सेटअप करने के लिए कोई तो चीज़ देखेगी, तो solo sikoa उसमें जो है की रोल प्ले करेंगे और वो भेजे गए हैं रॉक की तरफ से। क्यों? क्योंकि रॉक ये चीज़ देख रहे हैं बेबी फेस होते हुए कि रोमन रेंस बंदा जो है बहुत ज़्यादा अपने आप को हेड ऑफ द टेबल कह रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि उसके आने से पहले वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर क्या कर चुके हैं। मतलब कि जब तुम बच्चे थे तब मैं वो चीज़ें कर रहा था जो तुम आज कर रहे हो, और ऐसी स्टोरी लाइन सेटअप करके ब्लड लाइन के अंदर जो है ब्रेक आएगा, और ना सिर्फ ब्रेक आएगा बल्कि Roman Reigns and the Rock का जो मैच है वो सेटअप होगा। और इससे बढ़िया भी और क्या ही हो सकता है कि फैमिली में से ही कोई बंदा फैमिली वाली नई स्टोरी लाइन को शुरू कर रहा है। पता नहीं ये चीज़ होगी या फिर नहीं, या फिर solo sikoa अपने कैरेक्टर के अंदर है, लेकिन देख के कुछ तो सस्पिशियस है, क्योंकि ऐसा नहीं है solo sikoa पहले से ऐसे थे, अभी रिसेंटली ये चेंज आया। तो इस रिसेंटली चेंज का मतलब हो सकता है कि रॉक ने कुछ ना कुछ solo sikoa के कान में फूंक दिया है। बाकी आपको कैसा लग रहा है, कुछ ऐसा हो सकता है मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। शाम वाली वीडियो गाइस जाके देख लो डिस्क्रिप्शन से कल वाली। ये वीडियो अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.